Hello students, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope you all are fine और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। तो इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो क्या है बेटा, COVALENT BOND। तो बेसिकली इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो प्रॉपर हम COVALENT BOND के बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम ये जानेंगे एक बॉन्ड क्या होता है और किस तरीके से COVALENT BOND फॉर्म होगा। उससे पहले कि मैं आपको कोई भी डाउट हो मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर देती हूँ। CARBON क्यों COVALENT BOND शो करता है वो हम CARBON के वर्सेटाइल नेचर में पढ़ेंगे और जो CARBON की दो प्रॉपर्टीज़ है कैटिनेशन एंड टेट्रावेलेंसी, उसके अंदर आपका ये टॉपिक डिस्कस किया जाएगा कि CARBON क्यों फोर, अ, जो कि है इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करता है, CARBON क्यों COVALENT BOND बनाता है। डन। तो इस वीडियो में जो हम सिंपली डिस्कस करेंगे वो क्या होगा अपना COVALENT BOND। उससे पहले हमें जानना होगा what is a bond, bond क्या होता है। तो बॉन्ड सिंपली क्या है बेटा, अट्रैक्शन ऑफ एटम। मीन्स देखो किसी चीज़ के बीच में बॉन्ड बनेगा मीन्स अट्रैक्शन होगा, पर अट्रैक्शन किसके बीच में होगा, केमिस्ट्री की लैंग्वेज में एटम्स या आयंस के बीच में होगा। जब बॉन्ड बनेगा, सपोज देखो बेटा ये ए है ये बी है, ठीक है, अब ये दोनों अलग-अलग है, बट इन दोनों के बीच में जब अट्रैक्शन हुआ तो ये दोनों क्या बन गए, फ्रेंड्स। पहले अलग-अलग थे तो न्यू फॉर्मेशन क्या हुआ इनमें, ये फ्रेंड्स बन गए, ये इनकी क्या थी, न्यू फॉर्मेशन। तो उसी तरीके से क्या हुआ, जो एटम्स है या आयंस है उन दोनों के बीच में अट्रैक्शन हुआ और क्या बन गया, एक नया स्ट्रक्चर फॉर्म हो गया। ये दोनों पहले ए और बी अकेले अकेले थे, उतने ज़्यादा स्टेबल नहीं थे, पर जैसे फ्रेंड बनेंगे इनके अंदर क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी। उसी तरह से बॉन्ड किसके लिए एप्लीकेबल है, for stability of a substance. तो क्या लिखेंगे, अट्रैक्शन ऑफ एटम्स और आयंस टू फॉर्म न्यू स्ट्रक्चर। नया स्ट्रक्चर बनाने के लिए अट्रैक्शन ऑफ एटम या आयन को क्या कहते हैं, बॉन्ड। और क्या लिख देंगे, it is applicable for stability of substance. Substance की स्टेबिलिटी के लिए क्या है, एप्लीकेबल होते हैं। डन। अब देखेंगे बेटा जो बॉन्ड है वो बेसिकली टू टाइप्स का होता है। एक होता है आयोनिक बॉन्ड और एक क्या होता है? COVALENT BOND. एक क्या होता है बेटा? COVALENT BOND. आयोनिक बॉन्ड आप मेटल नॉन मेटल वाले में पढ़ के आए होगे। इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे और जो आपका पूरा चैप्टर है वो किसके बारे में है बेटा? COVALENT BOND के बारे में। तो डिस्कस करते हैं COVALENT BOND क्या होता है। COVALENT BOND बेटा वो बॉन्ड होता है जो कि bond formed by sharing of electron, ठीक है। बॉन्ड क्या, COVALENT BOND क्या है? वो बॉन्ड है, लास्ट में बॉन्ड है तो बॉन्ड से शुरू करेंगे। Formed by sharing of electron, electron की शेयरिंग से जो बॉन्ड फॉर्म होता है उसको क्या कहते हैं? COVALENT BOND. और वो शेयर होके क्या, इलेक्ट्रॉन शेयर होके क्या बना लेते हैं? इलेक्ट्रॉन पेयर। सपोज ये एक इलेक्ट्रॉन है, ये एक इलेक्ट्रॉन है, दोनों शेयर हो गए, मीन्स पेयर में आ गए दोनों, दो मीन्स ये टू है ना बेटा, तो ये क्या होता है? पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर बना लेता है। बट ये आपको अभी ध्यान नहीं देना इलेक्ट्रॉन पेयर क्या होता है, ये आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रॉन पेयर क्या होता है। आपको फिलहाल टेंथ में सिंपल सा क्या लर्न करना है? Bond formed by sharing of electron, done. और ये कैसा बॉन्ड होगा, मीन्स किसके बीच में फॉर्म होगा? Between non metal and non metal. अब देखो कैसे फॉर्म होता है। सपोज मैंने लिया ओ टू, ठीक है, मैंने क्या लिया? O two. ओ टू का मतलब क्या है बेटा? दो ओ है। ओ टू का मतलब क्या है? दो ओ है। तो ओ का पहले मुझे बता दो आप एटॉमिक नंबर कितना होता है? एट होता है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की के एल, के में कितने आते हैं? दो, और इसमें कितने आ जाएंगे? छः, टोटल एट, डन। अब देखो ये एक ओ है, ये एक ओ है, बिकॉज ओ टू है तो दो ओ, डन। अब जो भी, अ, हाइड्रोजन को छोड़ के जो भी आपके एलिमेंट्स होंगे, एटम्स होंगे, वो क्या फॉलो करते हैं? ऑक्टेट रूल। हाइड्रोजन क्या फॉलो करता है? डुप्लेट रूल। बताऊंगी क्या होता है। फिलहाल आपको इतना पता होगा ना कि जो एलिमेंट्स उनकी लास्ट जो वैलेंस शेल है उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए अकॉर्डिंग टू ऑक्टेट रूल। तो बेटा ये ऑक्सीजन की लास्ट शेल कितनी है? एल। एल के पास कितने हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन। कितने और चाहिए? टू इलेक्ट्रॉन। तो कैसे आएंगे अभी देखेंगे। पहले ऑक्सीजन है ना सिक्स इलेक्ट्रॉन, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन ड्रॉ कर लो, one two three four five six. Electron को ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया। इस वाले के पास भी सिक्स होंगे बेटा, one two three four five six, done. अब इस वाले ऑक्सीजन के पास देखो कितने हैं, सिक्स, कितने और चाहिए, टू। इसके पास तो ये वाला ऑक्सीजन है, इसके पास से दो ले सकता है उधार में, ले लेगा, बिल्कुल ले लेगा। तो ये वाला ऑक्सीजन क्या करेगा बेटा, इसके पास से दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा। सिक्स थे, सेवन एंड एट, ये वाला ऑक्सीजन कंप्लीट। अब इस वाले पे आओ, तो इसके पास कितने हैं, सिक्स होंगे इसके पास भी, ये भी क्या करेगा, टू ले लेगा इस वाले से उधार। तो देखो इसने भी क्या किए, टू ऑक्सी, टू इलेक्ट्रॉन उधार ले लिए। So this is single line, this is double line, hence oxygen double bond oxygen. Clear, समझ आया? सेकंड एग्जांपल, सपोज मैं उठा लेती हूँ नाइट्रोजन। एटॉमिक नंबर बोलो बेटा, सेवन के और L, two comma five. Now this is nitro, sorry nitrogen N two है। एन टू का मतलब क्या है, one and one means two nitrogen, ये एन ये एन। नाउ फाइव है इसके लास्ट सेल में, तो पहले फाइव इलेक्ट्रॉन ड्रॉ कर लो, one two three four five. इसके पास भी फाइव होंगे, one two three four and five, done. Five है, ऑक्टेट कंप्लीट करना, oct means eight, eight complete करना है, तो कितने चाहिए, थ्री, कितने हैं, फाइव, तो थ्री से ले सकता है उधार, बिल्कुल ले सकता है। तो ये क्या लिया, थ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ से उधार ले लिए। अब इसके पास कितने होंगे, फाइव होंगे, ऑक्टेट कंप्लीट करेगा मीन्स थ्री लेगा, तो थ्री यहाँ से ले लिए, one two three, three line बनी नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन। ये क्या होती है बेटा आपकी COVALENT BOND. फ्लोरीन देख लो, दिस इज योर फ्लोरीन, कितना होगा, नाइन, के और एल टू कॉमा सेवन। अब सेवन है मीन्स एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो वे कोई स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत नहीं है, एफ सिंगल बॉन्ड एफ, और चाहिए तो ऐसे ऐसे बना लो, one two three four five six seven, one two three four five six seven, seven है बेटा, एक लेगा, इसके पास भी सेवन है, एक लेगा, single line fluorine single bond fluorine. ये क्या था आपका COVALENT BOND. हाइड्रोजन का डुप्लेट जो है हम नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, और फिर हम शुरू करेंगे CARBON का जो प्रॉपर्टी है बेसिकली वो हम डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको समझ आया होगा कैसे बनाते हैं COVALENT BOND। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, हंसते रहिए एंड बाय बाय।